नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जयराम महतो ने कहा, आंदोलन नहीं करोगे तो आपके बच्चों को भीख मांगना पड़ेगा। Jharkhand के हजारीबाग जिले में जल जंगल जमीन बचाने को लेकर भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह ने कहा था, एक नज़र रखो खेत खलिहान में, दूसरी नज़र रखो लाल किले के मचान में। अर्थात खेत खलिहान को बचाने के लिए हमेशा खेत खलिहान की सुरक्षा करें। बता दें, बाहरी कंपनी व कोल कंपनियां आपकी जमीन छीन न ले एवं लाल किले के मचान का अर्थ है विधानसभा और लोकसभा में नजर रखे। उक्त बातें उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का आंदोलन करने वाले नेता जयराम महतो ने बड़का गांव के ग्राम महटिकरा में सभा को संबोधित कर रहे थे। जनसभा झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति द्वारा आयोजित की गई थी। जयराम महतो ने आगे यह भी कहा कि अलग राज्य के लिए कई महापुरुषों ने जान गंवा दी है। तेईस साल बाद भी Jharkhand की सूरत नहीं बदली। एनडीए की सरकार में भी जल जंगल जमीन को बेचा गया और अब वर्तमान सरकार के राज में भी जल जंगल जमीन को बेचा जा रहा है। इसलिए अब हम सबको जल जंगल जमीन को बचाने की आवश्यकता है। मौसम ने ली करवट, गर्जन के साथ होगी बारिश। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल चुका है। शुक्रवार से ही राजधानी Ranchi समेत राज्य के कई जिलों में मौसम ने करवट ले ली है। आज भी मौसम विभाग ने Ranchi के साथ साथ कई जिलों में बारिश की संभावना जताई है। मौसम केंद्र के अनुसार Ranchi, रामगढ़, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग, चतरा, गुमला, गढ़वा, पलामू, गिरिडीह, जामताड़ा, लोहरदगा, खूंटी और सिमडेगा के कई इलाकों में आज मेघ गर्जन के साथ बारिश होगी। मौसम विभाग ने वज्रपात के साथ बारिश की संभावना जताई है। इसके साथ तेज हवा भी चलेगी। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। वहीं खराब मौसम को देखते हुए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर कहा है, लोगों से इस मौसम में सतर्क और सावधान रहने की अपील की है। ट्विटर ने Jharkhand के कई बड़े नेताओं का ब्लू टिक हटाया। माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म ट्विटर ने 20 अप्रैल से वेरिफिकेशन अकाउंट से लीगेंसी ब्लू टिक मार्क हटाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। अब ट्विटर पर अकाउंट को ब्लू टिक के लिए उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। पहले ट्विटर पर वेरीफाइड अकाउंट को ब्लू टिक फ्री में दिया जाता था। इधर देश भर में कई प्रमुख हस्तियां की ब्लू टिक हटा दी गई है। वहीं Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, मंत्री चंपई सोरेन व आजसू अध्यक्ष सुदेश महतो का ब्लू टिक बरकरार है। हालांकि मुख्यमंत्री सचिवालय का ब्लू टिक हटा दिया गया है। वहीं गवर्नर ऑफ Jharkhand का भी ब्लू टिक हट गया है, जबकि पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, रघुवर दास, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश का ब्लू टिक हट गया है। हालांकि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, धनबाद के सांसद पशुपतिनाथ सिंह का अभी तक ब्लू टिक बरकरार है। वहीं विधायक बसंत सोरेन का भी ब्लू टिक बरकरार है।
Jharkhand में कोरोना के केस 300 के पार, उनचास नए संक्रमित मिले। Jharkhand में कोरोना के मरीजों की संख्या 309 हो गई है। पिछले 24 घंटे में मिले उनचास नए संक्रमित में सबसे ज़्यादा Ranchi से 10 मरीज मिले हैं। बता दें, Jharkhand में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की बढ़ती संख्या रुकने का नाम नहीं ले रहा है। हर दिन अलग अलग जिलों में बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। इससे एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 309 हो गई है। पिछले 24 घंटे में राज्य के अलग अलग जिलों में हुई पाँच हज़ार दो सौ चौरासी सैंपल की जांच में उनचास लोगों के सैंपल में कोरोना का वायरस मिला है। वहीं आईडीएसपी Jharkhand द्वारा जारी ताज़ा कोरोना अपडेट के अनुसार पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक 10 नए संक्रमित Ranchi से मिले हैं। पूर्वी सिंहभूम में 9 और देवघर जिले में 7 कोरोना संक्रमित की पुष्टि हुई है। वहीं बोकारो में कोरोना के तीन, chatra में एक, गिरिडीह में चार, गोड्डा में एक, गुमला में एक, हजारीबाग में दो, लातेहार में चार, लोहरदगा में छः, पलामू में एक नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। ईद को लेकर Ranchi में पुलिस अलर्ट, ड्रोन से निगरानी। ईद उल फित्र को लेकर Ranchi पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था की तैयारी पूरी कर ली है। एसएसपी कौशल किशोर ने अफवाहों से बचने और सौहार्दपूर्ण ढंग से त्यौहार मनाने की अपील की है। उन्होंने कहा है, चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात होंगे, ड्रोन कैमरे व सीसीटीवी से निगरानी होगी। सुरक्षा के मद्देनजर राजधानी Ranchi में 2000 अतिरिक्त पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है। इसमें जिला बल और रैफ की कंपनी लगाई गई है। इसके अलावा जिले भर में 100 से अधिक मजिस्ट्रेट की तैनाती की गई है। वहीं सीसीटीवी कैमरों से हर गतिविधियों पर नजर रखा जाएगा। सादे लिबाज में भी पुलिस अधिकारी तैनात किए जाएंगे। इसके अलावा थाना में क्यूआरटी भी रिजर्व रखे गए हैं। वहीं सभी थाना प्रभारियों को अपने अपने पीसीआर, टाइगर पुलिस, बाइक दस्ता और बीट पुलिसिंग से भी लगातार संपर्क स्थापित करने का निर्देश दिया गया है। पुलिस नोटिस पर धुरवा थाना पहुंचे दीपक प्रकाश सहित पांच नेता। Ranchi में सचिवालय घेराव के दौरान धारा 144 का उल्लंघन करने के आरोप में फंसे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश सहित पांच नेताओं से धुरवा थाना में करीब आधा घंटा तक पूछताछ हुई है। इस दौरान भाजपा नेताओं ने आरोपों को खारिज करते हुए सरकार पर जमकर निशाना साधा। बता दें, सचिवालय घेराव के दौरान 11 अप्रैल को धारा 144 का उल्लंघन करने के आरोप में फंसे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश सहित भाजपा के पांचों नेता धुरवा थाना पहुंचे। सभी पुलिस के नोटिस का जवाब देने पहुंचे थे। धुरवा थाना में करीब आधा घंटा तक हुई पूछताछ के दौरान भाजपा नेताओं ने थाना प्रभारी को साफ शब्दों में कहा है कि हम भाजपा के कार्यकर्ता कानून का पालन करने वाले अनुशासित लोग हैं। ऐसे में उन पर जो आरोप लगाए गए हैं वह बेबुनियाद हैं। ईद को लेकर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी मुबारकबाद। Jharkhand की राजधानी Ranchi के हरमू स्थित प्रसिद्ध ईदगाह में ईद की नमाज अदा की गई। इस दौरान बड़ी संख्या में मुस्लिम समाज के लोग नमाज पढ़ने के लिए पहुंचे। नमाजियों को किसी तरह की परेशानी न हो, इसके लिए किशोरगंज से गौशाला तक ट्रैफिक को डाइवर्ट कर दिया गया।
ईद की नमाज अदा होने के बाद बड़े बुजुर्ग बच्चे समेत हर तबके के लोगों ने एक दूसरे के गले लगाकर ईद की मुबारकबाद पेश की है। ईदगाह के मौलाना असगर ने ईद के मौके पर पूरे देश में अमन चैन की कामना की। उन्होंने अपने पैगाम में कहा है कि इस मुल्क की रक्षा की जिम्मेदारी हम सभी की है। हम सभी को हर धर्म का सम्मान करना है। जिन्होंने मुस्लिम समुदाय के युवकों से शादी समारोह के नाम पर बेफिजूली खर्च बंद करने का आग्रह किया। बता दें, वहीं झामो से राज्यसभा सांसद महुआ मांझी ने मुस्लिम भाइयों को ईद की शुभकामनाएं दी है। उन्होंने कहा है कि अभी कुछ दिन पहले हम सभी ने मिलकर रामनवमी मनाया था, आज हम सभी मिलकर ईद मना रहे हैं। इसी तरह भाईचारगी के साथ समाज में अमन चैन बरकरार रखना है और एक दूसरे का सम्मान करना है। वहीं ईद के मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राज्यवासियों को शुभकामनाएं दी है। मुख्यमंत्री ने अपने संदेश में बताया है कि यह शांति, एकता और हर्षोल्लास का त्यौहार है। वीरेंद्र राम और अन्य के खिलाफ ईडी ने दाखिल की चार्जशीट। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में जेल में बंद ग्रामीण विकास विभाग के निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम, उसके चचेरे भाई आलोक रंजन एवं अन्य के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी है। मामले के आईओ ने शुक्रवार को कोर्ट में अवकाश रहने के कारण विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा के आवासीय कार्यालय में इसे दाखिल किया गया। चार्जशीट पर अदालत 29 अप्रैल को संज्ञान लेगी। इसके बाद समन जारी किया जाएगा। साथ ही जांच जारी रखने की बात कही गई है। फरार दाहू यादव के पिता को Ranchi लाया गया। एक हजार करोड़ के अवैध खनन घोटाला मामले में फरार चल रहे दाहू यादव के पिता पशुपति यादव को साहेबगंज की नगर थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसके बाद आज शनिवार को उन्हें Ranchi जज कॉलोनी स्थित ईडी के विशेष न्यायाधीश के आवासीय कार्यालय में प्रस्तुत किया गया, जहां कोर्ट ने दाहू यादव के पिता को न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। बता दें कि दाहू यादव के पिता की गिरफ्तारी को लेकर ईडी के स्पेशल कोर्ट ने वारंट जारी किया था। दाहू यादव तक पहुंचने के लिए ईडी लगातार प्रयास कर रही है। कई बार समन जारी करने के बावजूद भी दाहू ईडी के समक्ष हाजिर नहीं हुआ। फिलहाल दाहू यादव फरार चल रहा है। Jharkhand हाई कोर्ट की सुरक्षा में तैनात छियासी पुलिसकर्मियों को हटाया गया। Jharkhand हाई कोर्ट परिसर की सुरक्षा में पिछले कई वर्षों से तैनात छियासी पुलिसकर्मियों को हटाया गया है। इसको लेकर Jharkhand पुलिस मुख्यालय ने आदेश जारी कर दिया है। ये छियासी पुलिसकर्मी राज्य के सभी 24 जिलों से हाई कोर्ट की सुरक्षा में प्रतिनियुक्त किए गए थे। बता दें, लंबे समय से एक ही जगह पर प्रतिनियुक्ति मामला संज्ञान में आने के बाद Jharkhand पुलिस मुख्यालय ने सभी पुलिसकर्मियों को अपने जिले में वापस करने का निर्देश दिया है। वहीं पुलिस मुख्यालय द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि यह सभी पुलिसकर्मी के पिछले कई वर्षों से एक स्थान पर जमे रहने से सुरक्षा संबंधित कार्य के प्रति उदासीनता उत्पन्न होने और संवेदनशीलता में कमी आने से इनकार नहीं किया जा सकता। ऐसे में जिले के एसपी को निर्देश दिया गया है कि इन सभी पुलिसकर्मियों के स्थान पर किसी दूसरे योग्य पुलिसकर्मियों को अपने स्तर से चिन्हित कर हाई कोर्ट में प्रतिनियुक्त की जाए और एक सप्ताह के अंदर पुलिस मुख्यालय को इससे अवगत कराया जाए।
जेएसएससी ने जारी किया कैलेंडर। Jharkhand में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। दरअसल राज्य कर्मचारी आयोग ने विभिन्न परीक्षाओं का कैलेंडर जारी कर दिया है। आयोग ने इसमें आवेदन प्रकाशित होने की संभावित तारीख के साथ साथ परीक्षा की तिथि भी जारी कर दिया है। साथ ही इससे संभावित परीक्षा फल की तिथि के बारे में भी बताया गया है। बता दें, आयोग ने जो कैलेंडर जारी किया है इसके मुताबिक Jharkhand प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा जून के अंतिम सप्ताह में हो सकती है। इसी तरह स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा जुलाई के दूसरे सप्ताह में हो सकती है। वहीं दोनों के आवेदन का नोटिफिकेशन पहले ही जारी कर दिया गया है। ये दोनों ही परीक्षा सीबीटी मोड में होगी। Jharkhand में वंदे भारत एक्सप्रेस का किराया तय। अत्याधुनिक सुविधा से लैस वंदे भारत एक्सप्रेस जल्द ही Jharkhand की पटरियों पर सरपट दौड़ेगी। बता दें, Jharkhand से बिहार के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जल्द ही शुरू होने वाली है। खबरों की माने तो Ranchi से पटना के बीच चलने वाली Jharkhand और बिहार की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के उद्घाटन में कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। हालांकि पीएम मोदी इस ट्रेन के उद्घाटन के लिए खुद Ranchi आएंगे या वर्चुअल मोड पर इसका उद्घाटन करेंगे, इस बात पर अभी भी संशय बरकरार है। बताया गया है कि Jharkhand में वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत अप्रैल के अंतिम सप्ताह में या मई के शुरुआती दिनों में हो सकती है। ऐसे में अगर बात करें इस ट्रेन में कितनी सुविधाएं मिलेंगी तो Jharkhand के लोगों को इस ट्रेन के आने के बाद से Ranchi से पटना जाने के लिए बारह नहीं केवल छः घंटे का सफ़र करना पड़ेगा। सफ़र ऐसा जिसमें आपको आरामदायी सीट, पूरी तरह से वातानुकूलित डिब्बे, साफ सुथरे बाथरूम, साथ ही कई अन्य चीज़ें मिलेंगे।